सुप्रभात मेरे प्यारे बच्चों, आज हम बसंत भाग तीन का ग्यारहवा पाठ पढ़ेंगे, जिसका शीर्षक है, जब सिनेमा ने बोलना सीखा। इस पाठ को प्रदीप तिवारी जी ने लिखा है। पाठ को आरंभ करने से पहले इसके बारे में एक संक्षिप्त जानकारी दे देता हूँ कि यह पाठ सबसे पहले हिंदी सिनेमा जिसने बोलना सीखा उसके ऊपर आधारित है। यह भारतीय सिनेमा इतिहास की पहली बोलती फ़िल्म है। इसके पहले जो भी फ़िल्म बनती थी, वह मुख्य भाषा में होती थी, अर्थात उसमें किसी भी तरह का संवाद नहीं होता था, डायलॉग्स नहीं होते थे। समय की कमी होने की वजह से मैं अनुच्छेदों को पढ़ूँगा नहीं, केवल उनकी व्याख्या करूँगा, तो सब बच्चे ध्यान से सुनेंगे। जो इसका पहला अनुच्छेद है, उसमें यही लिखा है कि जब यह फ़िल्म बनी थी तो इसके पोस्टर पर बड़े बड़े अक्षरों में यही लिखा था कि सभी सजीव है, ज़िंदा है, साँसें ले रहे हैं, शत प्रतिशत, हंड्रेड परसेंट बोल रहे हैं, अठहत्तर मुर्दा इंसान ज़िंदा हो गए, उनको बोलते और बातें करते देखो। यह फ़िल्म 14 मार्च 1931 को रिलीज हुई थी। इसी दिन भारत के सिनेमा ने बोलना सीखा। हालाँकि जब यह फ़िल्म रिलीज हुई थी, वह दौर मुख्य फ़िल्मों का दौर था, किंतु जब यह बोलती फ़िल्म बनी तो एक नया दौर शुरू हो गया। दूसरे अनुच्छेद में लेखक लिखता है कि पहली बोलती फ़िल्म बनाने वाले जो फिल्मकार थे, उनका नाम था अर्देशिर एम ईरानी। उनको बोलती फ़िल्म बनाने का विचार अंग्रेजी फ़िल्म को देखकर हुआ, जिसका शीर्षक था शो बूट। जब अर्देशिर ने शो बूट फ़िल्म देखी तो उनके मन में विचार आया कि क्यों ना हिंदी में भी एक बोलती फ़िल्म बनाई जाए। अर्देशिर ने पारसी रंगमंच के एक लोकप्रिय नाटक को इस फ़िल्म को बनाने का आधार बनाया और अपनी पटकथा अर्थात स्क्रिप्ट को बना डाली। इस फ़िल्म में जो गाने हैं वह नाटक के गाने से ज्यों का त्यों ले लिए गए थे। एक बार एक इंटरव्यू में अर्देशिर ने कहा था कि हमारे पास कोई संवाद लेखक नहीं था, ना ही कोई गीतकार था और ना ही कोई संगीतकार। संवाद लेखन को अंग्रेजी में डायलॉग राइटिंग कहते हैं, गीतकार को लिरिक्स राइटिंग और संगीतकार को म्यूजिक डायरेक्शन। इन सब की नई शुरुआत होने वाली थी। अर्थात पहले जो फिल्में बनती थी उसमें डायलॉग्स ही नहीं होते थे, संवाद होते ही नहीं थे, जिनके कारण न गीत होते थे और न ही किसी तरह का संवाद, जिसके कारण गीतकार की भी ज़रूरत नहीं होती थी और न ही संवाद लेखन की कोई ज़रूरत होती थी। और जब गीत नहीं थे तो संगीत बजाने की भी कोई ज़रूरत नहीं पड़ती थी। तो एक नया दौर शुरू हो गया था जिसमें इन सब की ज़रूरत महसूस होने लगी थी।
अर्देशिर लिखते हैं, अर्देशिर बताते हैं कि इस फ़िल्म के जो गाने हैं उन्होंने खुद चुने थे, उसकी जो धुन थी उन्होंने खुद तैयार किए थे। इस फ़िल्म में जो संगीत का प्रयोग हुआ है उसमें केवल तीन ही वाद्य यंत्र थे, जो थे तबला, हारमोनियम और वायलिन। आज के ज़माने में तरह तरह के वाद्य यंत्र आ गए। वाद्य यंत्र अंग्रेजी में इंस्ट्रूमेंट्स कहते हैं, बजाने वाले। इस फ़िल्म अर्थात आलम आरा में संगीतकार या गीतकार में स्वतंत्र रूप से किसी का नाम नहीं डाला गया था, क्योंकि ये दोनों काम अर्देशिर नहीं किया था। और इस फ़िल्म की जो पहली गीत रिकॉर्ड की गई थी वह दे दे खुदा के नाम पे प्यारे अगर देने की ताकत है गीत का नाम था और इनको गाया था पर डब्लू एम खान। अगले अनुच्छेद में लेखक लिखता है कि जब आलम आरा फ़िल्म की शूटिंग हो रही थी तो उस समय डिस्क फॉर्म में यह रिकॉर्ड नहीं हो सकी थी, क्योंकि उस समय डिस्क फॉर्म था ही नहीं, इतनी तकनीक नहीं थी, टेक्नोलॉजी इतनी विकसित नहीं थी, जिसके कारण फ़िल्म की शूटिंग हुई तो साउंड के कारण इसकी शूटिंग रात में करनी पड़ती थी, जबकि मुख्य युग की अधिकतर फ़िल्में फ़िल्मों को दिन के प्रकाश में शूट कर लिया जाता था, क्योंकि उसमें आवाज़ की ज़रूरत ही नहीं होती थी। लेकिन इसमें आवाज़ की ज़रूरत होती है और दिन में शूटिंग करने पर तरह तरह की आवाज़ भी कैमरे में रिकॉर्ड हो जाती है, जिसके कारण लोग रात का इंतज़ार करते थे और रात के शांत वातावरण में इस फिल्म की शूटिंग होती थी। रात को फिल्म शूट करने की वजह से नकली प्रकाश का व्यवस्था करना पड़ता था और यहीं से फिल्मों में नकली प्रकाश का दौर शुरू हो गया था। लेखक अगले अनुच्छेद में लिखता है कि आलम आरा ने भविष्य के कई स्टार और तकनीशियन तो दिए ही, अर्देशिर की कंपनी तक ने भारतीय सिनेमा के लिए डेढ़ सौ से अधिक मुख्य और लगभग सौ स्वाक फिल्में बनाई। मुख्य मतलब जिसमें संवाद नहीं होते और स्वाक मतलब जिसमें संवाद होते हैं। लेखक आगे लिखता है कि आलम आरा फ़िल्म अरबियन नाइट्स जैसी फैंटेसी थी। फ़िल्म में हिंदी, उर्दू और मेल वाली हिंदुस्तानी भाषा का भाषा को लोकप्रिय बनाया, अर्थात जिस भाषा में हिंदी और उर्दू है उस भाषा को फेमस कर दिया, मशहूर कर दिया। इस फ़िल्म में गीत थे, संगीत थे तथा नृत्य भी था, जबकि जो मुख्य फ़िल्में होती थी उसमें गीत, संगीत और नृत्य का कोई स्थान नहीं होता था। इस फ़िल्म की नायिका का नाम था जुबैदा और नायक थे विट्ठल।
वे उस दौर के सर्वाधिक पारिश्रमिक पाने वाले स्टार थे, अर्थात उस समय इनको सबसे ज़्यादा फ़िल्मों के लिए पैसे मिलते थे। उनके चयन को लेकर भी फ़िल्म में एक बड़ा ही चर्चित किस्सा है, वह यह है कि विट्ठल को उर्दू बोलने में बहुत मुश्किल होती थी, तकलीफ़ होती थी। पहले उनका बतौर नायक इस फ़िल्म के लिए चयन किया गया था, सिलेक्शन हुआ था, मगर उर्दू की इसी कमी की वजह से उन्हें हटाकर उनकी जगह महबूब को नायक बना दिया गया। विट्ठल इस बात से नाराज़ हो जाते हैं और अपना हक पाने के लिए इस फ़िल्म के जो निर्देशक है उनके ऊपर मुकदमा कर देते हैं। लेखक आगे लिखता है कि उस दौर में उनका मुकदमा मोहम्मद अली जिन्ना ने लड़ा था, जो उस समय के बहुत ही मशहूर वकील हुआ करते थे। विट्ठल मुकदमा जीत जाते हैं और भारत की पहली बोलती फ़िल्म के नायक बनते हैं। उनकी कामयाबी आगे भी जारी रही। मराठी और हिंदी फ़िल्मों में वे लंबे समय तक नाटक और स्टंटमैन के रूप में सक्रिय रहे। सक्रिय को अंग्रेजी में एक्टिव कहते हैं। वह लंबे समय तक हिंदी और मराठी फ़िल्मों में सक्रिय थे। नायिका जुबैदा और नायक विट्ठल के अलावा आलम आरा फ़िल्म में सोहराब मोदी, पृथ्वीराज कपूर, यकूब और जगदीश सेठी जैसे अभिनेता भी मौजूद रहे, जो आगे चलकर फ़िल्म उद्योग के प्रमुख स्तंभ बने। स्तंभ। लेखक आगे लिखता है कि यह फ़िल्म 14 मार्च 1931 को मुंबई के मैजेस्टिक सिनेमा में प्रदर्शित हुई। फ़िल्म आठ सप्ताह तक हाउसफुल चली और भीड़ इतनी उमड़ती थी कि पुलिस के लिए नियंत्रण करना मुश्किल हो जाया करता था। इस फ़िल्म के लिए लोग बहुत पागल थे, क्योंकि पहली बार लोगों को कुछ नया देखने को मिल रहा था। समीक्षकों ने इसे भड़कीली फैंटेसी फ़िल्म करार दिया था। समीक्षक का अर्थ है फ़िल्मों के जानकार। उन्होंने कहा था कि यह फ़िल्म भड़का, भड़काने वाली है, जनता को भड़काने वाली है, क्योंकि इस फ़िल्म को देखने के लिए लंबी लंबी कतार लग रही है, बहुत भीड़ इकट्ठा हो रही है, जिसके कारण पुलिस को भी उनको नियंत्रण करना मुश्किल हो जा रहा है, जिसके कारण जो समीक्षक है इस फ़िल्म को भड़कीली फैंटेसी का नाम दे रहे हैं। वहीं दूसरी ओर यह फ़िल्म दर्शकों के लिए एक अनोखा अनुभव था, एक नयापन था। यह फ़िल्म दस हज़ार फुट लंबी थी और चार महीनों की कड़ी मेहनत से तैयार किया गया था इस फ़िल्म को। मेरे प्यारे बच्चों, आज की कक्षा में इतना ही। शेष भाग हम अगली कक्षा में पढ़ेंगे। अगर किसी को किसी तरह का दुविधा हो तो मुझसे संपर्क कर सकता है। धन्यवाद, सबका दिन शुभ हो।